Hello and welcome to the world wide post. दोस्तों, India और Canada के रिलेशंस में और भी ज़्यादा खराबी हो चुकी है। पहले तो खराबी थी, लेकिन अब और भी ज़्यादा खराबी बढ़ चुकी है, हालात और भी ज़्यादा बदतर हो चुके हैं। India ने अब ऑफिशियली कैनेडियंस को Indian Visa देने के लिए अभी के लिए रोक लगा दिया है, सस्पेंड कर दिया है, डिनाई कर दिया है। साथ ही हरदीप सिंह निज्जर जो Canada में मारा गया था ना, इसके बाद एक और एक खालिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट Canada में मारा गया है, जो भारत सरकार के बहुत दिन से रेडार में था, एनआईए के रेडार में था। और अभी के लिए ये सब कंस देखते हुए ना India ने Canada को वीज़ा देना भी बंद कर दिया है। अगर आप इसे ध्यान से देखोगे ना, ध्यान से समझोगे ना, धीरे धीरे ये Khalistan वाली इंसिडेंट की वजह से ना यहाँ India Canada के जो रिलेशनशिप है और भी ज़्यादा बदतर होते जा रहे हैं। India Canada के बीच में हाइपोथेटिकली स्पीकिंग के एक ना एक दिन ट्रेड वार भी शुरू हो सकती है। चांसेस है, चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं। फ्यूचर में धीरे धीरे Canada को यहाँ बिलियंस ऑफ डॉलर्स में नुकसान होना शुरू हो जाएगा अगर Canada इसे जल्दी सॉल्व नहीं कर पाया। जैसे कि हम सबको मालूम है कि एनआईए यानी नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, इन्होंने कुछ दिन पहले ना टेररिस्ट के नाम रिलीज किए थे as a most wanted criminals. तो इसमें सुखदूल सिंह का भी नाम था जो Canada में मारा गया है। मतलब देखिए गाइस, हमारी गवर्नमेंट या एनआईए एजेंसी ने या कोई हमारे स्पाई ने इसको नहीं मारा है। और इसका जो एनकाउंटर है ना वो कहाँ किया गया है, देखिए इसका एनकाउंटर ना विनीपेग नामी Canada में एक जगह है, वहाँ इसका एनकाउंटर किया गया है, शूट डेड किया गया है। कुछ लोग आते हैं, गोली चलाते हैं, शूट करते हैं, बाद में एक सेकेंड भी नहीं रुकते, वहां से निकल जाते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि सुखदूल सिंह को यहाँ गैंग राइवलरी में मारा गया है। इसमें इंडियन गवर्नमेंट का या हमारा किसी का भी हाथ नहीं है, क्योंकि देखिए खालिस्तानी लोग में ना Canada में तो जाते हैं, लेकिन इनके बीच में भी ना अलग अलग गैंग्स रहते हैं। तो ये गैंग वारफेयर भी बोल सकते हैं आप, ये गैंग वारफेयर का मसला था, कुछ ना कुछ हो गया था होगा, इसलिए इसको इसका जो है एनकाउंटर कर दिया गया है। तो ये सब ना गैंग वॉरफेयर का मसला है। तो इसलिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने ये सब देखते हुए एक, एक एडवाइजरी नोटिस को इशू किया है इंडियन सिटीजन्स के लिए कि Canada में एंटी India एक्टिविटीज़ हो रही है अभी के लिए, politically politically condoned hate crimes and criminal violence हो रहे हैं, तो जितना हो सके Canada नहीं जाने की कोशिश करें। और जो भी इंडियन सिटीजन्स और स्टूडेंट्स Canada में हैं वो अगर इनसिक्योर हो तो Canada में मौजूद हाई कमिश्नर ऑफ India से कांटेक्ट करें या फिर कंसुलेट जनरल ऑफ India से कांटेक्ट करें, उन्हें अपनी प्रॉब्लम को समझाए, वो लोग आपको सेफ्टी प्रोवाइड करेंगे। साथ ही ना Canada हमारे इंडियन स्टूडेंट्स को स्टडी वीज़ा देकर बिलियंस ऑफ डॉलर्स में कमाता है। और इनके जो कैनेडियन यूनिवर्सिटीज़ है ना, जितना कैनेडियन स्टूडेंट से फीस नहीं लेते ना, उतना कहीं ज़्यादा तो इंडियन स्टूडेंट से फीस चार्ज करते हैं। 2021 की ही बात ले लो, 2 लाख स्टूडेंट्स, मैं 10,000 स्टूडेंट्स या 20,000 स्टूडेंट्स या 50,000 स्टूडेंट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं 2 लाख स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूँ जो Canada को जाकर स्टडी करते हैं, जिसके चलते इंडियन स्टूडेंट्स Canada के second largest international student group बन चुके हैं। और अगर मैं एवरेज ट्यूशन फीस की बात करूँ ना, एक इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को Canada चार्ज करता है लगभग अराउंड पंद्रह हज़ार Canadian डॉलर पर ईयर, जिसके चलते इंडियन स्टूडेंट्स अकेले ही Canadian इकोनॉमी को बिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाने में मदद कर रहे हैं। और एक्स्ट्रा लिविंग एक्सपेंसेस तो वो तो पूछो ही मत, एक्स्ट्रा लिविंग एक्सपेंसेस भी लगाते हैं ये लोग इंडियन स्टूडेंट्स को Canada में, जैसे कि accommodation, food, transportation and health care. Average cost of living एक इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए Canada में लगभग दस हज़ार Canadian डॉलर पर ईयर हो जाता है। तो इतना ज़्यादा खर्चा उठाकर हम लोग जाते हैं और Canada में बदले में ये ट्रीट करता है। तो, तो देखिए, ये सब समझाने का मकसद ये है कि India ने कैनेडियंस को वीज़ा देने पर रोक लगा दिया है, कैनेडियंस को Indian Visa देने पर सस्पेंड किया है। अब यहाँ सवाल ये है कि क्या Canada इंडियंस को Canadian Visa देने पर रोक लगा देगा? क्योंकि India को ये वीज़ा सस्पेंड कर कर कोई ज़्यादा फर्क पड़ने वाला तो नहीं है जितना Canada को पड़ेगी। सस्पेंड कर देता है तो इसे Canada के इकोनॉमी को बहुत ही ह्यूज इकोनॉमिक लॉस उठाना पड़ेगा। तो सवाल ये है कि जस्टिन ट्रूडो क्या अपने इलेक्शंस के प्रॉफिट को देखकर अपनी इकोनॉमी के साथ कॉम्प्रोमाइज करना चाहते हैं और Canada India के डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप को और भी ज़्यादा बिगाड़ना चाहते हैं? खैर, इन्होंने अब तक बहुत बिगाड़ दिया है और कितना बिगाड़ेंगे मुझे नहीं मालूम, और कितना बिगड़ेगा ये रिलेशनशिप ये तो फ्यूचर में ही मालूम होगा। अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते।